नमस्ते, आज मैं KARAWACHAUTH के मौके पे एक छोटी सी वीडियो बना रही हूँ। वो भी शायद मैं नहीं बना दी। आज मैं शाम को जब घर से दूध लेने निकली मदर डेयरी पे, मदर डेयरी के सामने ही हमारे एक पुलिस स्टेशन है। पुलिस स्टेशन में बहुत भीड़ लगी हुई थी, तो मैंने उसमें झांका और पूछा कि क्यों आ, मतलब क्या हो रहा है। तो एक औरत दूसरी औरत को पीट रही थी और जब पता चला तो वो क्यों पीट रही थी, क्योंकि उसके पति का उस औरत से चक्कर था और जो आदमी का चक्कर था वो अपनी माँ के पीछे छुपा हुआ था। तो मैं इसमें सिर्फ छोटा सा ये आपको बताना चाह रही हूँ कि जो आदमी दूसरी औरतों से चक्कर चलाते हैं, हम औरतें दूसरी औरत को ब्लेम करते हैं, पर आप पूरी बात पहले जानो, फिर दूसरी औरत को पीटना शुरू करो या गंदी गंदी गालियाँ दो। क्योंकि जो आदमी होते हैं वो औरत को अपनी तरफ लाने के लिए, दूसरा चक्कर चलाने के लिए, मैं ये नहीं कह रही कि सारे आदमी एक जैसे होते हैं, पर ज़्यादातर यही होता है कि जब आदमी दूसरा चक्कर चलाते हैं तो इतने सारे झूठ बोलते हैं अपनी पत्नियों पत्नियों के बारे में कि मेरी पत्नी मुझे खुश नहीं रखती, मेरी पत्नी खाना नहीं बता बनाती, मेरी बीवी मतलब घर में मेरे माँ बाप को खुश नहीं रखती, मुझे खुश नहीं रखती, मेरे कहना नहीं मानती, लड़ाकी है, मतलब इतना सारा उसके आगे, औरत के आगे भूमिका बनाते हैं। उससे लड़की जो सामने वाली औरत है वो सोचती है बेचारे बहुत दुखी है, और हो और आप यकीन मानो और आदमी उन्हीं औरतों को फंसाते हैं, या वो लड़कियां अकेली होती हैं, या या वो तलाकशुदा होती हैं, या विधवा होती हैं, या ऑफिस में उनके होती हैं, उनको ही वो ऐसे चक्कर में फंसाते हैं। और ब्लेम जब आने जब ब्लेम की बारी आती है तो सारा ब्लेम लड़की पे लगा दिया जाता है। शायद मैं भी हूँ, मैं भी होती उसकी जगह तो मैं भी उस औरत को ही बोल रही होती कि तेरे में अकल नहीं है, तू ऐसी है, तू वैसी है, तू अंधी थी क्या। पर अंधी वो नहीं होती, अंधे आपके पति होते हैं। और इसलिए आप दूसरी औरत पे ब्लेम करने से पहले अपने पति को समझाओ। और आप सोचोगे कि मैं ये वीडियो क्यों बना रही हूँ, मैं इतनी फालतू बातें क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि ये केस मेरे घर में मेरी एक फ्रेंड है, उसके साथ हो चुका है। उसके पति ने भी उसके साथ उसको ऐसे ही चीट किया, उसको बोला वो बीमार है, वो बहुत बीमार रहती है, आ, मतलब बहुत सारे बहाने बनाए। और जब उस जब वो लड़की ने, दूसरी लड़की ने उससे बोला कि चलो अब शादी कर लेते हैं, अपनी बीवी को तलाक दे दो, तो फटाफट उसने मना कर दिया, नहीं मेरा तो परिवार है, मेरे तो बच्चे हैं, मेरी बीवी है, ये होगा। और उसके बाद जब उस लड़की ने आगे एक्शन लिया, मेरी फ्रेंड ने, उसके लिए कि शादी के लिए, तो उसने उसको गंदी गंदी बातें बोली, बहुत कुछ बोला। तो मैं आपको कुछ समझा नहीं रही, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही, बस मैं आपको इतना कह रही हूँ कि आप और वो आज जो मैंने देखा पुलिस स्टेशन में, वो आदमी अपनी माँ के पीछे छुपा हुआ था और माँ भी उसको ही ब्लेम कर रही थी दूसरी लड़की को, उसको पता नहीं क्या क्या गालियाँ दे रही थी, क्या उल्टा उल्टा कह रही थी दुनिया के सामने। अरे ये बातें अगर तुम्हें पता चली भी हैं तो एक साथ बैठकर बातें करो, दुनिया में तमाशा दिखाने की क्या ज़रूरत है? क्योंकि गलती तो अकेली लड़की की तो है थी नहीं, लड़के की भी गलती थी। तो उसमें अकेले उस बेचारी को ही दुनिया के सामने क्यों गंदे तरीके से बोला? और वो आदमी अपनी माँ के पीछे छुपा हुआ और उसकी बीवी भी देखो, वो अपने पति को कुछ कह ही नहीं रही है, उल्टा उसकी सुन ही नहीं रही है कि भाई हुआ क्या क्या नहीं हुआ, बस उसको ही मारे जा रही है। पर ये गलत है, पहले आप दोनों पक्ष की बातें सुनो, उसके बाद कोई डिसीजन डिसीजन पे पहुंचो और फिर दुनिया के सामने तमाशा बनाओ। नमस्ते।